सो हेलो एवरीवन, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel PS trading zone पर। सो गाइस, आज मैं आप लोग के साथ एक न्यू स्ट्रेटजी शेयर करने वाला हूं और ये स्ट्रेटजी एक वीकली स्ट्रेटजी भी बोल सकते हैं और एक BTST strategy भी बोल सकते हैं। और ये स्ट्रेटजी मैंने फिन निफ्टी के ऊपर डिजाइन करी है क्योंकि काफी सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर आपकी जो फिन निफ्टी की स्ट्रेटजी है उसमें मार्जिन बहुत ज्यादा है, तो फिन निफ्टी के ऊपर ही कोई ऐसी स्ट्रेटजी बताइए जिसमें मार्जिन कम लगे या फिर फिफ्टी थाउजेंड के आसपास हम वो स्ट्रेटजी प्ले आउट कर पाएं। तो ऐसी स्ट्रेटजी मैंने आप लोग के लिए डिजाइन कर दी कि आप लोग फिफ्टी थाउजेंड में इस स्ट्रेटजी को प्ले आउट कर सकते हैं। और मैंने खुद भी इसको एक लॉट पे काफी बार ट्रेड कर कर देखा ताकि मैं खुद ज्यादा अच्छे से समझ सकूं कि इस स्ट्रेटजी को किस तरीके से हैंडल करना है। तो आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि इस स्ट्रेटजी को किस तरीके से बनाना है, इस स्ट्रेटजी के रूल्स क्या है और साथ ही साथ इस स्ट्रेटजी का बैक टेस्ट करके भी देखेंगे कि इस स्ट्रेटजी ने हमें किस तरीके का रिटर्न जनरेट कर कर दिया है। और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं फुल ईयर का बैक टेस्ट रिपोर्ट डालूं तो आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को लाइक करिए और नीचे कमेंट करिए कि हम लोग इसका बैक टेस्ट रिपोर्ट चाहते हैं, तो मैं आप लोग के लिए इसका बैक टेस्ट रिपोर्ट भी अपने Telegram Channel में डाल दूंगा। और अगर किसी ने हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप लोग वहां पर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप लोग फ्री में हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर मैं मार्केट में अपना ओपिनियन, किसी भी शेयर्स के बारे में न्यूज आती है वो सब वहां पर अपडेट होता है, मेरे पर्सनल ट्रेड भी मैं वहां पर शेयर करता हूं, तो आप लोग हमें टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो स्ट्रेटजी को समझने से पहले हम लोग इस स्ट्रेटजी के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, ये जो हमारी स्ट्रेटजी होने वाली है वो फिन निफ्टी के ऊपर होने वाली है, तो ये हमारी स्ट्रेटजी finnifty strategy होने वाली है। इस स्ट्रेटजी में हमारा जो इंस्ट्रूमेंट होगा, ऑब्वियसली बात है कि फिन निफ्टी के ऊपर हम लोग को ये स्ट्रेटजी बनानी है। इस स्ट्रेटजी में जो आप लोग की बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी, कमेंट आ रहे थे कि फिफ्टी थाउजेंड के अंडर में कोई स्ट्रेटजी बताइए, तो मैंने इस स्ट्रेटजी में मार्जिन रखा है अंडर फिफ्टी थाउजेंड, यानी कि फिफ्टी थाउजेंड में भी आप लोग ये स्ट्रेटजी आराम से प्ले कर पाएंगे। इस स्ट्रेटजी में हमें एंट्री कब करनी है? एंट्री करनी है हमें फ्राइडे को थ्री ट्वेंटी फाइव पी एम पर। जब हम लोग स्ट्रेटजी बनाएंगे तब आप लोग ज्यादा अच्छे से समझ पाएंगे कि किस तरीके से हम लोग को स्ट्रेटजी को बनाना है। तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। इस स्ट्रेटजी में एग्जिट पॉइंट क्या है, वो है एक्सपायरी डे। जब भी फिन निफ्टी की एक्सपायरी होगी तब हम लोग को ट्रेड को क्लोज करना है। स्टॉप लॉस क्या होने वाला है हमारा स्ट्रेटजी में, half percent of our capital, यानी कि अगर हमारा फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का मार्जिन लग रहा है तो हमारा टू फिफ्टी रुपीज का स्टॉप लॉस होने वाला है। जब स्ट्रेटजी समझेंगे तो ज्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। टारगेट क्या करने वाले हैं हम लोग, one percent in every expiry, यानी कि जब भी फिन निफ्टी की एक्सपायरी होगी तो हम कोशिश करेंगे कि एक परसेंट का टारगेट बना सके। तो ओवरऑल हमारा रिटर्न कितना आएगा इस स्ट्रेटेजी से, थ्री टू फाइव परसेंट के आसपास का रिटर्न हमारा जनरेट हो जाएगा मंथली बेसिस पे। तो चलते हैं स्टॉक मार्केट में और देखते हैं कि इस स्ट्रेटजी को किस तरीके से बनाना है। तो मैं अपने स्टॉक मार्केट के प्लेटफॉर्म पे आ गया हूँ। अब सिंपली आपको क्या करना है, जिस भी इंडेक्स में आप लोग अपनी स्ट्रेटेजी बैकटेस्ट करने वाले हैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। हम लोग फिन निफ्टी में करके देखने वाले हैं, तो यहाँ पर मैंने फिन निफ्टी पर सेलेक्ट कर लिया। अब आपको एंट्री कब करनी है स्ट्रेटेजी में, फ्राइडे को। तो यहाँ पर मैंने फ्राइडे का डेट ले लिया है। टाइमिंग क्या है हमारा थ्री ट्वेंटी फाइव के आसपास, जब मार्केट बिल्कुल एंड होने वाला होगा तब हम लोग ट्रेड को एग्जीक्यूट करेंगे। अब ट्रेड क्या है ये ध्यान से समझिए, जो आपकी करंट एक्सपायरी होगी यानी कि जो आने वाली एक्सपायरी होगी उसके आप पॉइंट फिफ्टीन डेल्टा के कॉल और पुट सेल करेंगे।
अगर पॉइंट फिफ्टीन डेल्टा नहीं मिलता तो उसके आसपास, जैसे यहाँ पर पॉइंट फिफ्टीन नहीं मिला तो मैंने पॉइंट थर्टीन का डेल्टा सेल कर दिया, यहाँ पर पॉइंट फिफ्टीन नहीं पॉइंट सिक्सटीन का डेल्टा मैंने सेल किया। उसके आसपास के जो भी स्ट्राइक प्राइसेस होंगे आप उनको सेल करेंगे और वहां से hundred points out of the money के आप लोग कॉल और पुट बाय करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पुट साइड पर 100 पॉइंट्स ओटीएम बाय कर लिया, सेम चीज मैंने कॉल साइड पे भी 100 पॉइंट ओटीएम बाय कर लिया। अब आप लोग देख सकते हो कि हमारी स्ट्रेटजी यहाँ पर बनकर तैयार हो गई। तो एक बार इसमें चेक कर लेते हैं कि हमारा मार्जिन कितना लगा, मैक्स प्रॉफिट कितना हो सकता है, प्रोबेबिलिटी हमारे फेवर में कहीं, ये सारी चीजें हम लोग एक बार चेकआउट कर लेते हैं। तो जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि एस्टिमेट मार्जिन जो होने वाला है वो होने वाला है फिफ्टी थाउजेंड के अंदर। तो ये स्ट्रेटजी आप फिन निफ्टी में सिर्फ थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज में ही बना सकते हो, लेकिन मैं बोलूंगा आपको कि एटलीस्ट फिफ्टी थाउजेंड का मार्जिन रखिए, थोड़ा सा बफर रखिए अपने पास, ताकि आपको किसी मुश्किल का सामना ना करना पड़े ट्रेड को आगे चलाने में। मैक्स प्रॉफिट कितना हो सकता है इस ट्रेड में, 1.5% के आसपास, 500 रुपीज के आसपास। रिस्क रिवॉर्ड क्या होने वाला है इस ट्रेड में हमारा, सिक्स इस टू सिक्स का रिस्क रिवॉर्ड है हमारा। प्रोबेबिलिटी आपके फेवर में वो होगी 75%। अब देखो कुछ लोग को हो सकता है कम लगे कि यहाँ पर सिर्फ 500 रुपीज का ही प्रॉफिट है, तो आप ये भी देखिए कि लगभग लगभग डेढ़ परसेंट का आसपास का प्रॉफिट होने वाला है। आप लोग अगर जिसके पास भी ज्यादा फंड है तो आप लोग सेम चीज टेन टेन लॉट्स में भी कर सकते हैं। टेन लॉट्स में यही मार्जिन थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड के आसपास लगेगा और मैक्स प्रॉफिट आपका फाइव थाउजेंड के आसपास का वेरी करेगा। तो ये आपकी कैपिटल पे डिफाइन करता है कि आप लोग कितना रिस्क ले सकते हैं और कितना रिटर्न जनरेट करना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास कम मार्जिन में तो भी आप लोग इस ट्रेड को कर पाओगे। अब सिंपली मैं इसको फाइव फाइव मिनट्स आगे करने वाला हूँ। अगर हमारा एक परसेंट का टारगेट हिट होगा तो हम लोग एग्जिट कर जाएंगे, या स्टॉप लॉस हिट होगा तो भी एग्जिट कर देंगे। जो भी होगा हम लोग वहां पर एग्जिट कर जाएंगे, कोई एडजस्टमेंट नहीं करना है स्ट्रेटेजी, हमें सिर्फ रूल बेस्ड तरीके से इसको फॉलो करना है। सिंपली मैं इसको फाइव मिनट आगे कर रहा हूँ। नेक्स्ट डे जैसे ही मार्केट ओपन को आपको सिर्फ एक मिनट के बाद ही मार्केट ओपन के 0.5% का रिटर्न मिल रहा है, जो कि वन नाइनटी टू रुपीज। ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा और आगे करता हूँ। टू सिक्सटी रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है, ओके ठीक है। थ्री ट्वेंटी फोर रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है, पॉइंट नाइन परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है आपको। और यहाँ पर देख सकते हो सिर्फ दस बजे ही टारगेट हिट हो गया, जो कि था हमारा एक परसेंट। तो आप लोग चाहो तो यहाँ पर बुक करके निकल सकते हो इजिली। अब यहाँ पर वेरी करता है आपके ऊपर कि आपको पॉइंट फोर परसेंट और लेना है या फिर आपको बुक कर लेना है। अब देखो थ्री सिक्सटी एट रुपीज कम लग रहा है, मैं जानता हूँ, लेकिन आप लोग इसको दस लॉट पे करोगे तो वो थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज है। तो वेरी करेगा आप कितने लॉट से ट्रेड कर रहे हैं, लेकिन अगर कम मार्जिन में तो आप लोग ट्रेड कर पाओगे बेसिकली। एक और वीक पे बैक टेस्ट करके देखते हैं कि उस वीक हमें प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ, जो भी होगा हम लोग देखते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पर फ्राइडे कोई सा भी सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, यहाँ पर मैंने फ्राइडे सेलेक्ट कर लिया। ट्रेड कितने बजे डालते हैं हम, थ्री ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर मैंने थ्री ट्वेंटी फाइव का टाइम ले लिया। इंडेक्स है हमारा फिन निफ्टी। करंट एक्सपायरी पे मुझे फिफ्टीन डेल्टा के सेल करने हैं, तो यहाँ पर मैंने पॉइंट फिफ्टीन डेल्टा सेल किया और वहां से हंड्रेड पॉइंट्स ओटीएम मैंने कॉल और पुट दोनों बाय कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने कॉल और पुट दोनों बाय कर लिया और मेरी बेसिक सी स्ट्रेटजी बनकर रेडी हो गई। मार्जिन वही लग रहा है थर्टी सिक्स, पचास हजार के अंदर, मैक्स प्रॉफिट वन पॉइंट सेवन परसेंट बता रहा है, प्रोबेबिलिटी आपके फेवर में जो कि सेवेंटी फाइव परसेंट के आसपास बैठती है। ठीक है, मैं इसको सिंपली नेक्स्ट डे पे आगे बढ़ा रहा हूँ। टू ट्वेंटी एट रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है, जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पर, टू फिफ्टी सिक्स रुपीज का प्रॉफिट, टू सेवेंटी टू, ठीक है, दस बजे के आसपास 300.8% का प्रॉफिट हो रहा है, थ्री सिक्सटी रुपीज। इस वीक भी अगर आप लोग ये स्ट्रेटेजी बनाते तो भी आप लोग को एक परसेंट का रिटर्न इजीली जनरेट हो जाता। सो आई होप कि आप लोग को ये स्ट्रेटेजी समझ में आ रही है। अगर अभी भी कोई भी डाउट रह रहा है आपका तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं वहां पर आपको आंसर कर दूंगा। और जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि अगर आप लोग बैक टेस्ट चाहते हैं तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करिए और कमेंट करिए कि हम लोग इसमें बैक टेस्ट रिपोर्ट चाहते हैं, तो मैं आप लोग के लिए वो अपडेट कर दूंगा अपने Telegram Channel पर। और अगर आप में से कोई भी हमारे साथ लाइव मार्केट में ट्रेडिंग करना चाहता है तो आप लोग हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क सकते हैं, हम लोग वहां पर डिस्कस करके लाइव मार्केट में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। आई होप कि आप लोग को ये स्ट्रेटजी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.